Hello friends, इस वीडियो में आपको कराने वाली हूँ fire and ice poem के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि class 10 के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे पहले मैंने आपको डस्ट ऑफ स्नो का पूरा कंप्लीट वीडियो प्रोवाइड करवा दिया, उससे एक्स्ट्रा आपको कुछ भी नहीं पढ़ना पड़ेगा, वो देख लीजिएगा। ओके, तो पोएम से क्वेश्चन किस टाइप से पूछा जाता है? एक तो आपको स्टेंजा इस टाइप से गिवन होगा, उसमें से आपको आंसर फाइंड आउट करने होंगे। ये क्वेश्चन आप इजीली सॉल्व कर लेंगे इस टाइप से जो यहाँ पे पूछे गए। बट इससे पहले मैं आपको फटाफट से इसका समरी हिंदी में पूरा बता देती हूँ, तो आपको ये ईजिली आंसर आ जाएंगे। ओके, तो ये आप देख सकते हैं fire and ice, ये पोएम का नेम है और ये पोइट है रॉबर्ट फ्रॉस्ट। ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, पोएम नेम आपको पता होना चाहिए और poet name. Okay, dust of snow के भी यही थे, कौन? रॉबर्ट फ्रॉस्ट। तो ये आपको दोनों याद होने चाहिए अच्छे से, यहाँ से एक क्वेश्चन कंफर्म बनता है। ये मैंने बुक का ही पिक लिया है, ये आप देख सकते हैं, इसमें हिंदी भी लिखी हुई है। Some say the world will end in fire, कुछ लोग कहते हैं कि संसार का विनाश किससे होगा? आग से होगा। सम से इन आइस, और कुछ कहते हैं कि बर्फ से होगा। Okay, from what I have tasted और डिजायर, पर कवि कहता है कि मैंने अनुभव किया है, यहाँ पे देखो लिखा स्वाद चख लिया। तृष्णा का मतलब होता है तीव्र इच्छा या लालसा। ओके, तो ये बोल रहे हैं कि मैंने इच्छा का स्वाद चख लिया है। I hold with, hold with का मीन्स होता है एग्री, मतलब सहमति देना। Those who favour fire, तो कवि क्या कहते हैं कि मैं उनके पक्षधर में हूँ, उनके पक्ष में हूँ जो लोग कहते हैं कि संसार का विनाश आग से होगा। ओके, तो यहाँ पे देखो कंपेयर किससे किया, एक क्वेश्चन बहुत पूछा था, Fire का कंपेयर किससे किया गया, तो Fire का सिंबलाइज क्या होगा? डिजायर। आग को इच्छा से कंपेयर किया गया डिजायर से, और आइस का अगर पूछा जाए तो आइस को किया गया हेट से, नफरत से। ओके, तो आइस किसका सिंबलाइज है? हेट का है, और Fire किसका है? डिजायर का। ये आपको ध्यान रखना, भी mcq में क्वेश्चन मिलेंगे। ओके, होल्ड विद का मीन्स मैंने बता ही दिया, एग्री, सहमति देना। और इसमें से राइम स्कीम और पूछा जाता है, तीन क्वेश्चन कंफर्म बनते हैं, एक राइम स्कीम या फिर पोएम नेम या फिर पोएट नेम, ये आना चाहिए। राइम स्कीम मैं आपको अलग से सेपरेट वीडियो प्रोवाइड करवा चुकी हूँ, देख लीजिएगा, यहाँ पे भी आपको मैं बता दूंगी फटाफट से शॉर्ट में। ओके, ये आपको मीनिंग्स भी पता होना चाहिए, इनका भी मीन्स उठा के पूछ लेता है examiner. Okay, what if it had to perish twice, perish का मतलब होता है नष्ट होना। ओके, डाई भी आप बोल सकते हैं, मरना। तो क्या बोल रहे हैं कवि कि संसार को यदि दो बार नष्ट होना पड़े, think I know enough of hate, तो इसके लिए नफरत ही पर्याप्त है या फिर काफ़ी है। Okay, to say that for destruction ice, destruction का मीन्स होता है विनाश। Okay, is also great and would suffice, तो इसमें क्या कहना है, संसार के विनाश के लिए नफरत ही पर्याप्त है। ठीक है, यही सबसे ज़्यादा ग्रेट महान बताइए कौन? नफरत यानी हेट। तो ये आपको ध्यान रखना, आइस का सिंबलाइज क्या होगा? हेट। आइस को हेट से कंपेयर किया गया है और Fire को डिजायर से, ये खूब पूछा गया। ओके, अभी mcq मिलेंगे तो आपको बताऊंगी। तो इस टाइप से आपको एक स्टेंजा मिलेगा, उसमें से आपको क्वेश्चन फाइंड आउट करने होंगे। तो देखो यहाँ पे Fire आ गया तो ईजिली आप पहचान लेंगे। पोएम का नाम क्या होगा? Fire and ice होगा। पोएट नेम होंगे रॉबर्ट फ्रॉस्ट, है ना।
तो फर्स्ट क्वेश्चन है, from which poem have these lines been taken. तो ये लाइन कौन सी पोएम से ली गई है? इसलिए आप कर लेंगे Fire से कौन सी हो जाएगी? Fire and ice, है ना। Who compose these lines, ये लाइन किसने लिखी है? या फिर ऐसे पूछ ले who is the poet of the poem fire and ice, fire and ice के पोइट कौन है? तो ईजिली आप कर लेंगे कौन है? रॉबर्ट फ्रॉस्ट है। डस्ट ऑफ स्नो के भी यही है और Fire and ice के भी, तो ये ऑप्शन डी हो जाएगा। ओके, दोनों के आपको अच्छे से याद रखने हैं। आपको सभी पोएम के ट्रिक्स से याद करवा दूंगी, उसका अलग से आपको वीडियो मिल जाएगा, देख लीजिएगा। ओके, तो ये थ्री क्वेश्चन कंफर्म में बनते ही, या तो पोएम नेम पूछेगा या फिर पोएट नेम पूछेगा या फिर राइम स्कीम पूछेगा। ओके, होल्ड विद का यहाँ पे मीन्स पूछा, ये वर्ड भी पोएम में आपको मीन्स पता होना चाहिए, ये पूछ ले जाते हैं। तो मैंने अभी आपको बताया था, इसका मतलब होता है एग्री, सेम, ठीक है। तभी नेक्स्ट है the cause of man's destruction is, मनुष्य के विनाश का कारण क्या है? तो ना तो मनी है, ना गोल्ड है, ना फैमिली है, लस्ट। इसका मतलब होता है डिजायर, तीव्र इच्छा। तो आप लस्ट भी याद रखेंगे, डिजायर मिलेगा या फिर लस्ट। ओके, नेक्स्ट है who is the speaker in the above lines. जो भी लाइंस मैंने आपको दिखाई थी उसमें स्पीकर कौन है, कौन वक्ता है, कौन बोल रहा है? तो क्या हो जाएगा? द पोइट, रॉबर्ट फ्रॉस्ट ही तो बोल रहे हैं। ओके, नेक्स्ट है in the speaker's opinion the world will end in. तो जो वक्ता है, जो बोल रहे हैं, तो उनके अकॉर्डिंग संसार का विनाश किससे होगा? आइस, Fire, वाटर या फिर बोथ। तो दोनों से बताया था ना, आइस से भी होगा और Fire से भी होगा, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा डी। ओके, दोनों से, both ice and fire. Next है some people say the world end in, कुछ लोग कहते हैं संसार का विनाश किससे होगा? तो वही Fire हो जाएगा। अगर आइस भी होता तो बोथ आ जाता। What do you mean by hold here, hold का मीन्स यहाँ पूछा गया है, तो सपोर्ट। ओके, मैंने आपको एग्री बताया था ना, वही है सपोर्ट। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, कई बार पूछा गया। What does the poet compare fire with, fire को किससे कंपेयर किया गया, या फिर सिंबलाइज करके पूछ लेगा, ठीक है। तो वही Fire डिजायर है ना। आइस का क्या होता, हेट। मैंने आपको हिंदी बता दी तो आप इजीली इसके आंसर कर पा रहे होंगे। नेक्स्ट देखो ये लाइन गिवन है यहाँ पे, ट्वाइस, हेट, आइस आ गया तो इजीली आप पहचान लेंगे पोएम कौन सी है, Fire and ice है, ठीक है। आप एग्जाम में ऐसे आप पहचान सकते हैं। तो ये क्वेश्चन तो बनता ही बनता है स्टेंजा से। ये लाइंस किसने कंपोज की हैं, किसने लिखी हैं? तो रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने लिखी हैं। ये मैं आपको ट्रिक्स याद करवा दूंगी सभी पोएम के, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी है। ओके, वीडियो को लाइक शेयर कर दिया करो। देखो ये मीन्स पूछ लेता है, सफाइस का यहाँ पे मीन्स पूछा गया तो क्या होता है? पर्याप्त, enough, to be enough. Okay, next है what enough to destroy the world is, क्या चीज़ इनफ होगी संसार का विनाश करने के लिए? तो वही नफरत, हेट। ओके, डिजायर और हेट दोनों को बोला गया ना। अब देख लेते हैं इंपॉर्टेंट mcq। ओके, वो स्टेंजा बेस्ड क्वेश्चन थे, कंप्लीट करवा दिया, अब mcq देख लेते हैं। Who is the poet, easily आप पहचान लेंगे Fire and ice के कौन है, रॉबर्ट फ्रॉस्ट है। ये तो आपको अच्छे से लर्न हो गया होगा। Fire को कंपेयर किससे किया गया?
डिजायर से। ओके, आइस को हेट से, ध्यान रखना। यहाँ पे पेरिस का मीन्स पूछा गया तो मैंने आपको बताया था नष्ट होना, तो क्या हो जाएगा? एंड डाई भी आ सकता है ऑप्शन में, तो आपको दोनों ही याद रखने हैं। Where has he used personification? कवि ने किसका मानवीकरण किया है? पर्सोनिफिकेशन होता है जिसमें निर्जीव को सजीव मान लिया जाए, तो Fire को भी माना है, आइस को भी माना है, तो वो आ जाएगा, है ना, ए एंड बी। इस टाइप से एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा था, फिगर ऑफ स्पीच जिसे बोलते हैं अलंकार, अलग से वीडियो प्रोवाइड करवा रखा है मैंने, देख लीजिएगा। उस दिन मैंने आपको शॉर्ट में बताया भी था डस्ट ऑफ स्नो पोएम में। तो इसमें हो जाएगा इमेजरी, क्योंकि यहाँ पे कल्पना ही तो कर रहे हैं, सोच ही तो रहे हैं बस कि संसार का विनाश आइस से होगा, तो इमेजरी हो जाएगा। ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। What does ice symbolize? Ice किसका प्रतीक है? अभी मैंने आपको बताया था हेट, Fire का डिजायर से, आइस का हेट से। ओके, नेक्स्ट है what does violent desire refer to? तो इच्छाएं कब होती हैं, कब बढ़ती हैं? जब लालच आता है, ग्रीड। ओके, तो इसमें ए हो जाएगा। राइम स्कीम बहुत ज़्यादा पूछा था, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं आपको राइम स्कीम अलग से वीडियो प्रोवाइड करवा चुकी, वहाँ पे आप देख लीजिएगा। मैं यहाँ पे आपको शॉर्ट में फटाफट से बता दे रही हूँ। ओके, तो चलिए देख लेते हैं इसका आंसर कौन सा आएगा। राइम स्कीम जब भी आपको फाइंड आउट करना हो आपको लास्ट पर लेना। ओके, ये देखो Fire ए मान लिया, आइस बिल्कुल अलग साउंड है तो उसको बी मान लेंगे। Desire, fire desire fire same same है तो ये भी ए ये भी ए हो जाएगा। ओके, ट्वाइस, ट्वाइस किससे मैच हो रहा है? आइस से, तो इसका भी तो इसका भी बी। हेट बिल्कुल डिफरेंट है तो हम इसको सी मान लेंगे। आइस फिर से आ गया तो ये बी हो जाएगा। ग्रेट किससे मैच हो रहा है? हेट से, तो ये सी है तो ये भी सी हो जाएगा। ओके, सफाइस ये भी आइस से मैच हो रहा था इसका भी बी हो जाएगा। तो इसका क्या निकला, फुल पोएम का क्या निकलेगा? ए बी ए ए, ये हो गया स्टार्टिंग का। अब देखो वी सी वी सी और लास्ट में वी, तो पूरा क्या निकला? A B A A V C V C V. तो देख लेते हैं ऑप्शन में क्या होगा, है ना। अलग से वीडियो अपलोड है, वहाँ पे आप देख सकते हैं जाके। ओके, तो ये निकल के आया तो option A. Fire and ice is a highly symbolic poem by Robert Frost because, क्यों है ये? ऑप्शन बी हो जाएगा। पृथ्वी का विनाश कैसे होगा, वही तो इसमें बताया गया है। ये लास्ट क्वेश्चन है, who do Robert Frost sides with? तो रॉबर्ट फ्रॉस्ट किसके साइड थे? तो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था, जो लोग ये सोचते हैं कि संसार का विनाश Fire से होगा, तो इसका सपोर्ट किया था किसने? रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने। तो ये आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन ए। तो मैंने सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको कवर करवा दिए, इससे एक्स्ट्रा आपसे कुछ भी नहीं पूछा जाएगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.